रेत माफियाओं का हर जगह अवैध उत्खनन का मामला पूरे देश में, पूरे देश में हम सुनते हैं। लेकिन बुंदेलखंड की अगर बात करें तो बुंदेलखंड की धरती को ये बालू माफिया छलनी कर चुके हैं और कब तक करते रहेंगे ये भी एक अहम सवाल है। हम बात कर रहे हैं केन नदी की, जिसे पूरी तरह से चीर दिया गया है, जिसे पूरी तरह से गोश्त कर दिया गया है। यहाँ के अधिकारी मस्त हैं क्योंकि बालू माफियाओं से उन्हें बार बार लगातार पैसे मिल रहे हैं, इसलिए उन्हें कुछ नजर आ ही नहीं रहा। किस तरह अवैध खनन हो रहा है, ओवरफ्लो ट्रक सड़कों पर दौड़ रहा है, बालू माफिया अधिकारी से लेकर पुलिस प्रशासन तक सबको मैनेज करके बैठे हैं। अगर कोई पत्रकार खबर चलाता है तो बालू माफिया और बांदा जिला के अधिकारी उसे फर्जी मुकदमे में फंसाने की तक धमकी देते हैं। इस मामले में पत्रकारों ने योगी जी से भी अपील की है कि एक बार इधर भी ध्यान दीजिए, बालू माफियाओं के घरों में भी बुलडोजर चलवाइए। योगी से कहा कि जितना आप बालू माफियाओं के घर में बुलडोजर चलवा रहे हैं उतना ही अपने अधिकारियों की अवैध संपत्ति की भी जांच कीजिए। आखिर उनके अवैध पैसे उनके बंगलों में कब बुलडोजर चलवाएंगे? उत्तर प्रदेश की जनता ने ये सवाल पूछा है और कहीं ना कहीं ये सवाल तो पूरे देश का है, क्योंकि ये सिर्फ उत्तर प्रदेश का मामला नहीं है। किसी भी प्रदेश में अगर देखें तो रेत माफिया जो है वो सर चढ़कर बोल रहे हैं हर क्षेत्र में। और उत्तर प्रदेश की हम इसलिए बात करें क्योंकि योगी आदित्यनाथ को बुलडोजर बाबा कहा गया है और हाल ही में उन्होंने चुनाव जीता है और इसी बात पर चुनाव जीता है कि जो अपराध है और जो अपराधी है उन्होंने उनके घर में बुलडोजर चलाए हैं। तो आज उत्तर प्रदेश की जनता ये सवाल पूछती है कि जैसे आप माफियाओं पर चलाते हैं वैसे ही करप्ट अधिकारियों के घरों पर, उनके बंगलों पर जो कि गलत कमाई से बने हैं, उन बंगलों पर आखिर कब चलेगा यह बुलडोजर?